इस tutorial में हम ये कंस्ट्रक्शन करेंगे bisector of a given angle, कि हमें कोई भी एक angle दिया हो, जैसे मान लो ये मैं एक angle बना देता हूँ, ठीक है, कोई भी एक angle किधर भी, चाहे मैं इतना angle बनाऊँ, चाहे इतना बनाऊँ, चाहे इतना, चाहे इतना, कितना भी मैं angle बनाऊँ, तो let's see कि मैं इतना एक angle बना देता हूँ, ठीक है, कोई सा भी एक angle बना दिया मैंने, ये एक रे बना दी मैंने से ए एंड बी, और ये एक रे बन गई ए एंड सी, ठीक है, और ये जो angle बन गया बी ए सी, मुझे इसका bisector बनाना है, ठीक है। अब bisector बनाने का तरीका बड़ा आसान है। पहले मैं क्या करता हूँ, पहले तो मैं angle bisector बना देता हूँ, उसके बाद हम ये भी प्रूव करेंगे कि वो जो हमने bisector बनाया वो वाकई ही इस angle का bisector है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं इसको bisector बनाता हूँ। अब सबसे पहला स्टेप हमारा क्या है कि हम ये compass लेंगे, ठीक है, और उसको कितना भी खोल लेंगे तो थोड़ा सा नॉर्मली इतना कर हम खोलते हैं, ठीक है। उसके बाद ये जहाँ पे मेरा angle फॉर्म हो रहा है पॉइंट ए, वहाँ से मैं एक आर्क लगाऊंगा जो इन दोनों लाइंस को कट करती हुए जाएगी, ठीक है। तो ये मैंने ए से ये compass कुछ खोली, ठीक है, कितनी भी compass खोल ली, थोड़ी नॉर्मली इतनी कर खोलते हैं हम, और उसके बाद ये मैंने एक आर्क लगाई, ठीक है, और जो इस लाइन को, ये जो रे है ए सी, इसको मान लो डी पे इंटरसेक्ट किया है इसने, और इस रे को ई पे इंटरसेक्ट किया है इसने, ठीक है। अब मुझे ये भी पता है कि ए ई और ए डी ये बराबर होंगे, ठीक है, ये ए ई और ए डी बराबर होगी, इसको हम बाद में यूज़ करेंगे। उसके बाद आपको क्या करना है कि आप आइडिया लो कि डी और ई कितने दूर हैं आपस में, उसके हाफ से एटलीस्ट ज़्यादा, इसके हाफ से एटलीस्ट ज़्यादा, लेकिन मैं थोड़ी ज़्यादा ही ले लेता हूँ, ठीक है, ताकि और नीट एंड क्लीन बने ये। ये compass खोली मैंने, फिर ई पॉइंट से मैंने ये एक छोटी सी आर्क लगाई। अब compass को आप चेंज नहीं करोगे, ये इतनी ही खुली रहेगी, और डी पॉइंट से भी आप एक आर्क लगाओगे जो दूसरी आर्क को इंटरसेक्ट करे। तो ये जो पॉइंट आया, इस पॉइंट को जब मैं ए से ज्वाइन करूंगा तो वो लाइन इस angle का angle bisector होगी। तो लेट्स ड्रॉ दिस लाइन, और इस रे को मैं बोल देता हूँ से ए एफ, ओके, और ये जो पॉइंट आया था इसको मैं पी बोल देता हूँ, ठीक है। अब ये जो मैंने रे बनाई है ए पी एफ, इसने ये जो angle था बी ए सी इसको बाइसेक्ट कर दिया, यानी कि ये angle और ये angle आपस में बराबर है। So this means angle B A P is congruent to angle C A P, यानी कि बी ए पी ये जो angle है ये सी ए पी के बराबर होगा। अब हम इसको प्रूव करते हैं कि वाकई ये जो हमने लाइन ड्रॉ की है ये इस angle को बाइसेक्ट करती है। वो कैसे प्रूव करेंगे? अब हम एक काम करते हैं कि डी और पी को ज्वाइन कर देते हैं, ई और पी को ज्वाइन कर देते हैं, ठीक है।
अब ये मैंने क्यों ज्वाइन किया, देखो मुझे अगर ये प्रूव करना हो कि ये जो ये जो angle है, ये angle और ये angle आपस में बराबर हैं, तो उसको प्रूव करने के लिए अगर मैं ये प्रूव कर दूं कि ए डी पी, ये जो मेरे पास ट्रायंगल बनी, ठीक है, ए डी पी ये जो ट्रायंगल बन गई है, ये triangle A E P triangle के कॉन्ग्रुएंट है, तो मैं इजीली प्रूव कर सकता हूँ कि ये दोनों एंगल्स फिर आपस में कॉन्ग्रुएंट हैं, ठीक है। So let's do that. So मैं ये दोनों ट्रायंगल्स ले लेता हूँ, in triangle A D P and triangle A E P. अब इन दोनों में अगर आप देखो तो सबसे पहले तो ए पी ये जो साइड है ये कॉन्ग्रुएंट है अपने ही, क्योंकि दोनों की कॉमन साइड है, ठीक है, तो ये कॉमन साइड है इसलिए खुद के कॉन्ग्रुएंट हो गई। अब हमें ये भी याद है कि ए ई और ए डी ये भी कॉन्ग्रुएंट है, right, A E is congruent to A D. क्यों कॉन्ग्रुएंट था? क्योंकि ए से हमने compass खोल के यहाँ पे एक आर्क लगाई थी, तो ए एक तरह से सेंटर हो गया, सेंटर ऑफ द सर्कल, और ये पूरा एक तरह से सर्कल बन जाएगा अगर मैं इसको एक्सपेंड करूँ, और ये रेडियस हो गया, ठीक है। मैं इसको ऐसे समझा देता हूँ आपको, अगर जस्ट इन केस आपको नहीं समझ में आ रहा तो ए डी आपको याद है, ए डी मैंने यहाँ पे इतना खोल के ये कर्व लगाई थी, तो जितना ए डी हुआ उतना ही ए ई हुआ, राइट। तो ये कैसे हो गया? बाय कंस्ट्रक्शन, ठीक है, तो ये बाय कंस्ट्रक्शन हो गया। अब सिमिलरली ये भी ऐसा ही था। अब डी पॉइंट से मैंने इस compass को इतना खोल के एक आर्क ये लगाई थी और इसको बिना चेंज किए, compass का साइज बिना चेंज किए एक आर्क इधर से लगाई थी, यानी कि ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस भी आपस में बराबर हो गया, राइट। तो इसका मतलब E P is congruent to D P, ये भी क्या हो गया? बाय कंस्ट्रक्शन, ठीक है। तो अब मेरे पास क्या आ गया? साइड, साइड एंड साइड, इन दोनों ट्रायंगल्स की तीनों साइड्स आपस में कॉन्ग्रुएंट हैं। So this implies by S S S congruence we can say triangles are congruent, right? Triangles congruent हो गई। अगर दोनों ट्रायंगल्स कॉन्ग्रुएंट हो गई, then by C P C T C we can say angle E A P, angle E A P is congruent to angle D A P. क्यों? क्योंकि ये साइड इस साइड के कॉन्ग्रुएंट थी, तो इसके बिल्कुल सामने वाला angle इसके बिल्कुल सामने वाले angle के बराबर होगा, तो ये दोनों आपस में कॉन्ग्रुएंट होंगे। तो ये दोनों अगर कॉन्ग्रुएंट हैं, ये और ये कॉन्ग्रुएंट है, तो इसका मतलब ये जो लाइन जा रही है ए पी, ये इस बड़े वाले angle का angle bisector है। अब देखो आपके लिए तो अभी इतनी कंस्ट्रक्शन जो है ये काफ़ी है, ठीक है। आप इस क्वेश्चन को अगर चाहो तो छोड़ सकते हो, अदरवाइज समझने के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं आपको ये समझाता हूँ कि जैसे ये angle बना था ना बी ए सी, इधर वाला एक angle इधर भी तो बनता है, राइट, ये भी तो एक angle बनता है। अगर ये पॉइंट बी हो, ये ए हो और ये सी हो, तो एक angle 180 डिग्री से छोटा बना तो एक angle 180 डिग्री से बड़ा भी तो बनता है, reflex angle. और अगर मुझे इस angle का angle bisector लेना हो तो मैं कैसे करूँगा? तो उसका भी मेथड सेम ही है, जैसे हमने ये वाली लाइन ड्रॉ की इधर। अब अगर मैं इसी लाइन को, अगर मैं इसी लाइन को इस तरफ को एक्सटेंड कर दूं, ठीक है, और एक्सटेंड कर दूं, तो ये ए और इसको मान लो आप, मैं इसको बोल देता हूँ उसे क्यू, तो ये जो ए क्यू लाइन है, ये बी ए सी, ये जो reflex B A C angle बनता है, ये इसका angle bisector है। कैसे, इसको प्रूव करना भी बड़ा आसान है, मैं कर देता हूँ, आपको नहीं चाहिए तो आप इसको छोड़ सकते हो। अब देखो, अगर मान लो मैं ये जो angle था इसको मैं बोल दूँ angle 1 और इसको मैं बोल दूँ angle 2, और हमने अभी अभी प्रूव किया था कि angle 1 और angle 2 आपस में बराबर है, ठीक है, यही प्रूव किया था। अब ये जो इतना angle है यहाँ से लेके यहाँ तक, इसको मैं बोल देता हूँ से angle 3 और इस angle को मैं बोल देता हूँ से angle 4। तो मुझे ये प्रूव करना है कि angle 3 और angle 4 आपस में बराबर हैं। अगर ये आपस में बराबर हुए तभी तो ये लाइन इस बड़े वाले angle का bisector होगी, ठीक है। अब angle 1 प्लस angle 3 ये कितना है, 180 degree. Angle 1 plus angle 3, ये पूरा देखो angle 1 प्लस angle 3, तो ये स्ट्रेट angle बन गया एक। इसी तरह से angle 2 प्लस angle 4, ये भी स्ट्रेट angle बन गया, तो angle 2 प्लस angle 4 ये भी 180 डिग्री हो गया। इसको मैं 1 बोल देता हूँ और इसको बोल देता हूँ 2। Now from 1 and 2 मेरे पास क्या आ गया, angle 1 plus angle 3 is equal to angle 2 plus angle 4। लेकिन हमें ये पता है कि angle 1 और angle 2 आपस में बराबर है, हमने अभी अभी प्रूव किया था। तो angle 1 और angle 2 ये आपस में बराबर थे, कट गए। This implies angle 3 is equal to angle 4, यानी कि ये जो angle 3 ये angle है बी ए क्यू, ये angle सी ए क्यू यानी कि angle 4 के बराबर हो गया। सो it doesn't matter कि आपने इधर वाले angle का bisector लेना है या reflex angle का bisector लेना है, मेथड सेम है। यहाँ जो भी पॉइंट आएगा उसको ए से जब आप ज्वाइन करोगे उसको आप और एक्सटेंड कर दो तो वो reflex angle का भी bisector बन जाएगा। अब हर एक कंस्ट्रक्शन को एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से जब आप लिख के आते हो तो ये डायग्राम के साथ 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 आपको स्टेप्स भी लिखने होते हैं, ठीक है। तो वो स्टेप्स मैं यहाँ पे लिख देता हूँ आपके लिए, आप उसको पॉज करके रीड कर सकते हो, ठीक है। अदरवाइज आप चाहो तो खुद जैसे जैसे आप इसको कंस्ट्रक्ट करते हो वैसे वैसे एक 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 स्टेप आप खुद लिख सकते हो। So that's it from this tutorial. Keep watching Mathemafia.